नवी मुंबई के नजदीक पनवेल महानगर पाली का शेत्र में पानी की किलत से हाहाकार मज़ गया है सबसे ज्यादा मुसीबत सिड़को जोन खारगर, कलम बोली, कामोठे और तलोजा इलाके में है जहां तीन-तीन दिनों तक पानी की सप्लाई बादित हो रही है जिससे लोग पीने के पानी के लिए तक तरस रहे है देखे रिपोर्ट यह है कि अब लोग पीने के पानी के लिए तरसने लगे है यह हकीकत उस विक्सिट जोन की है जिसे सिड़को ने 2018 में स्मार्ट सिटी के रूप में डेवलप करने का दावा किया था जहां 24 गंटे पानी का दावा किया था इमारते तो बढ़ती चली गई लेकिन पानी सपलाए में कोई बड़ोतरी नहीं हुई ऐसे में बीजेपी का सवाल सही लगता है कि जब सबको पानी देने की आउकाद नहीं है तब जादा इमारते बनाने की जरूरत क्या है खारगेर की जनता तरस्त हो चुकी है अभी भी आग पानी के लिए सोचेंगे नहीं तो बारते जनते आपाटी एक ना एक दिन बड़ा आंदोलन करेगी आज वो दिन आ चुका है जनता जाग जुकी है और सिड़को देख रहे हैं ने परकल्प बनते जा रहे हैं पानी के बारे में कुछ नहीं सोच रही है் सब लोग देख रहे हैं कि आज जो जिवन जरूरत है हवा के बाद अगर जो बहुत जरूरी है तो वो है पानी जो पानी एक सिड़कों नहीं दे रही है, सिड़कों को एक ही साली उनकी चिंता है, कि हमारे जो प्लोट है वो करोड में बीचे, उसके लिए उनका ध्यान है, बड़े बड़े जो प्रोजक्ट है उनके, जो मेट्रों का काम हो, एरफोर्ड का काम हो, वहाँ है उनका M.D. का बड़े जो पानी की समस्या के लिए किसी को चिंता नहीं है, बताना जरूरी है कि पन्वेल मनपा के सिड़कों जोन में सबसे ज़्यादा शहरी करण हो रहा है, ऐसे में पानी की परियाब सप्लाइप पहली और सबसे बड़ी ज़रूरत है, लेकिन सिड़कों इसे लेकर सि इंतिजामों का दावा कर रही है, समाधान कुछ नहीं दिख रहा, ऐसे में कुछ ठिकानों पर टैंकर से सप्लाइप शुरू हो गया है, लोग पैकेज वाटर खरीदने को मजबूर है, सवाल यह है कि जब जनता बूंद बूंद पानी के लिए तरस रही है और समाधान चा झाल